स्वागत है आपका Today Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। डॉ.बीआर अंबेडकर की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? A Uttar Pradesh, B Bihar, C Rajasthan, D Andhra Pradesh. Answer D Andhra Pradesh. Explanation. Andhra Pradesh में मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी विजयवाड़ा के स्वराज मैदान में डॉ.बीआर अंबेडकर की 125 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किया। इस प्रतिमा को सामाजिक न्याय की प्रतिमा का नाम दिया गया है और यह डॉ.बीआर अंबेडकर के योगदान को याद करने के लिए लगाई गई है। अगला प्रश्न।
महतारी वंदना योजना हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? A Assam, B छत्तीसगढ़, C Madhya Pradesh, D Bihar. Answer B छत्तीसगढ़। Explanation. छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने हाल ही में महतारी वंदना योजना 2024 के नाम से एक नई योजना शुरू की है। इसके तहत महिलाओं को हर महीने एक हज़ार रुपये, कुल बारह हज़ार रुपये की वार्षिक वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदक को छत्तीसगढ़ का निवासी होना जरूरी है। ये योजना मध्य प्रदेश सरकार की लाडली बहना योजना से प्रेरित मानी जा रही है। अगला प्रश्न, ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण क्या है? ए. सीमा विवाद, बी. आर्थिक प्रतिस्पर्धा, सी. धार्मिक मतभेद, डी. सांस्कृतिक संघर्ष। आंसर ए. सीमा विवाद। एक्सप्लेनेशन। ईरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण सीमा विवाद है। गौरतलब है कि दोनों देश 900 किलोमीटर की अस्थिर सीमा साझा करते हैं, जिसके एक तरफ पाकिस्तान का बलूचिस्तान प्रांत और दूसरी तरफ ईरान का सिस्तान और बलूचिस्तान प्रांत है। दोनों देशों का बलूच क्षेत्र में आतंकवादियों से लड़ने का इतिहास रहा है। हालिया घटनाक्रम में ईरान ने पाकिस्तान पर ईरानी धरती पर हमलों के लिए जिम्मेदार सुन्नी आतंकवादी समूह जैश अल अदल को पनाह देने का आरोप लगाया। पाकिस्तान ने इसी तरह के दावों के साथ जवाबी कार्रवाई की और अपनी सीमाओं के भीतर बलूच अलगाववादियों के लिए ईरानी समर्थन की ओर इशारा किया। अगला प्रश्न, विकसित भारत संकल्प यात्रा का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ए. पर्यटन को बढ़ावा देना, बी. सांस्कृतिक उत्सवों का आयोजन करना, सी. जागरूकता पैदा करना और विकास एवं कल्याणकारी योजनाओं में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना, डी. राजनीतिक रैलियां आयोजित करने के लिए। Answer C. एक्सप्लेनेशन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 15 नवंबर को झारखंड के खूंटी से विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस यात्रा का उद्देश्य विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं के बारे में नागरिकों के बीच जागरूकता पैदा करना और योजनाओं के शत प्रतिशत संतृप्ति के लिए जनभागीदारी की भावना में उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करना है। ये भारत सरकार की अब तक की सबसे बड़ी आउटरीच पहल है। ये पहल 25 जनवरी 2024 तक देश भर में 2.60 लाख ग्राम पंचायतों और 4000 से अधिक शहरी स्थानीय निकायों को कवर करेगी। अगला प्रश्न।
फोर्ब्स की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? ए बहरीनी दीनार, बी कुवैती दीनार, C US dollar, D euro. Answer B कुवैती दीनार। एक्सप्लेनेशन फोर्ब्स की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में कुवैती दीनार सबसे ताकतवर करेंसी है। बहरीन की करेंसी बहरीनी दीनार दूसरे और ओमान की करेंसी ओमानी रियाल तीसरे स्थान पर है। वहीं दुनिया की दूसरी सबसे अधिक कारोबार वाली मुद्रा यूरो लिस्ट में नौवें स्थान और यूएस डॉलर दसवें स्थान पर है। इस रिपोर्ट के अनुसार संयुक्त राष्ट्र वर्तमान में 180 मुद्राओं को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता देता है।